नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद। जैसा कि आप सब जान रहे हैं, 26, 27, 28 नवंबर को तीन दिवसीय महापड़ाव किसान और मजदूरों का संयुक्त रूप से देश भर के राज्यों की राजधानियों में होना है। इसको लेकर जो कैसी तैयारियां चल रही हैं और जो ये पूरा आंदोलन है किस तरीके से तीन दिन चलेगा और इसके आगे की रणनीति क्या होगी, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं संयुक्त किसान मोर्चा के नेता और अखिल भारतीय किसान सभा के all India president Ashok Dhawale ji और ज्वाइंट सेंट्रल ट्रेड यूनियन और उसके साथ साथ centre of Indian trade union CITU की ऑल इंडिया प्रेसिडेंट हेमलता जी। क्योंकि ये जो ये जो तीन दिन का महापड़ाव है, इसका आह्वान SKM और सेंट्रल ट्रेड यूनियन की ज्वाइंट फोरम ने संयुक्त रूप से किया है, इसलिए इन दोनों से बात करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे इस दौरान इन किसान मजदूर क्या मुद्दे उठा रहे हैं और उनका आंदोलन का पूरा रास्ता क्या है और इसके आगे की रणनीति क्या होने वाली है। सबसे पहले कॉमरेड कॉमरेड हेमलता जी, आपसे ही सवाल, जो ये जो तीन दिन का महापड़ाव है ये क्यों हो रहा है और क्या इनके मुद्दे आप लोग रखेंगे?
ये महापड़ाव जो अगस्त 24 तारीख को national convention of workers and farmers हुआ था, उसमें हमारा देश का दोनों बड़ा बड़ा महासंगठन, एक ट्रेड यूनियन मोर्चा का जॉइंट ट्रेड यूनियन प्लेटफॉर्म जो 10 सेंट्रल ट्रेड यूनियंस है और अलग अलग इंडिपेंडेंट फेडरेशंस हैं, जो हमारा देश का सबसे ज़्यादा ऑलमोस्ट ऑल मज़दूर और कर्मचारियों का कवर करता है। और दूसरा संयुक्त किसान मोर्चा जिसमें सौ सौ से ज़्यादा मतलब तीन सौ चार सौ किसान संगठन है। ये दोनों मंच मिलके निर्णय एक आह्वान किया था कि मज़दूर और किसानों का जो मुद्दा है, ये बीजेपी सरकार, मोदी सरकार उनको कुछ भी मान नहीं रहा है और इसके अलावा हमारा देश को बेचने का नीति चला रही है और जो इसका विरोध करते हैं उनका अधिकार को ख़त्म करने का, दबा के रखने का, डरने का, डराने का, ये सब कुछ काम कर रहे हैं। हमारा जो डेमोक्रेटिक राइट्स है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, उसका ऊपर हमला कर रही है। तो देश को बचाने के लिए, मज़दूर किसान का जो अधिकार है उसको बचाने के लिए, इसके लिए ये महापड़ाव तीन दिन का करने का निर्णय ये दोनों मंच ने मिलके लिया है, जिसमें 21 मांग है, जो मांग सिर्फ मज़दूर और किसानों का ही नहीं है, हमारा देश का सभी तबकों का मांग, अनएम्प्लॉयड यूथ है और स्टूडेंट्स है, ये सब का मांग को वो रिफ्लेक्ट करता है। तो इन मांगों को लेकर देश को बचाने के लिए ये महापड़ाव का आह्वान इस मंच ने दिया है।
अशोक जी, आप जैसे संयुक्त किसान मोर्चा के भी नेता हैं और संयुक्त किसान मोर्चा ने पहले भी पिछले कुछ सालों में बहुत बड़ा आंदोलन लड़ा था और जीते भी थे। उसके बाद अभी क्या बदला जो फिर आप लोग देशव्यापी मतलब प्रदर्शन कर रहे हैं? उससे पहले बीच बीच में कई बार हुए, तो इस दौरान किसानों की क्या मांगे हैं जिसको लेकर आप लोग तीन दिन का महापड़ाव कर रहे हैं?
देखिए, जो आपने सही कहा, बहुत ही जो ऐतिहासिक किसान आंदोलन एक साल और पंद्रह दिन तक चला और वो जीत गए किसान लाखों की तादाद में पूरे देश में और दिल्ली के बॉर्डर में तो बहुत ही बड़े पैमाने पर। तीनों जो कृषि कानून ये मोदी सरकार ने लादे थे, जो पूरी तरीके से किसान विरोधी, जनता विरोधी और कॉरपोरेट्स के पक्ष में थे, वो उनको आखिर में रद्द करने पड़े। लेकिन उसके बाद वो सिर्फ एक मांग नहीं थी, उस वक्त भी किसान आंदोलन की वो मांग नहीं थी, वो मेन एक नंबर की मांग तो थी, लेकिन दूसरी भी मांगे थी। उदाहरण के तौर पर जो अभी हम जो मांगे के लिए कर रहे हैं कि लागत खर्चे का डेढ़ गुना दाम ये हर किसान के हर फसल को मिलना चाहिए। और ये डिमांड जो है इसका एक्चुअली रूट ये है doctor M S Swaminathan, National Commission on Farmers, राष्ट्रीय किसान आयोग, इनके जो ये अध्यक्ष थे, तो इन्होंने ये जो पूरे देश के कृषि संकट को देखा और उसको कैसे सुलझाया जाए, तो ये पहली उन्होंने सिफारिश की थी अपने रिपोर्ट में। ये 2006 में रिपोर्ट आया, 2023 अभी 17 साल हुए, किसी भी सरकार ने और बीजेपी सरकार ने तो बिल्कुल नहीं, इन्होंने लागू नहीं करवाया। एक दूसरी मांग है कि सभी आज आप जानते हैं ये नवोदारवादी नीतियों के चलते पिछले 25 साल में 4 लाख किसानों ने आत्महत्या की है हमारे देश में। उनमें से 1 लाख किसानों ने सिर्फ मोदी सरकार के 10 साल के अंदर इन्होंने आत्महत्या की कर्जे की वजह से। तो दूसरी मांग हमारी ये है कि सभी किसान और खेत मजदूरों का पूरा कर्जा माफ करना चाहिए, कर्जा मुक्त करना चाहिए। ये तो एक नया पैसा इन्होंने कभी भी कर्जा मुक्त माफ नहीं किया, लेकिन बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स का, अदानी, अंबानी और बाकी लोगों का अभी करीबन 15 लाख करोड़ रुपए का कर्जा सिर्फ मोदी सरकार ने माफ किया ये पिछले 9 साल में। तो ये सब बातें हैं। दूसरा है फसल बीमा योजना का सवाल है, बैंक से कर्जा मिलने का सवाल है, ऐसे कई सवाल हमने लिए हैं। और जैसे हेमलता जी ने कहा, एकदम सही कहा उन्होंने कि उसके साथ हमने पूरे देश को बचाने के भी सवाल हमने उसको जोड़े हैं। जैसे कि पूरे देश बेचने का इनका नीति बीजेपी सरकार की, पूरे देश को बांटने की नीति धर्म और जाति के नाम पर, और पूरे जनवाद लोकतंत्र को ख़त्म करने की, यानी पूरे संविधान के ऊपर हमला चढ़ाने की नीति, ये सब इसके खिलाफ में हम लड़ रहे हैं। और मजदूरों की मांग तो है ही, नौजवान, छात्र, महिला, सबकी मांग इसके अंदर डिमांड चार्टर में लिया है। ये बहुत बड़ा आंदोलन 26, 27, 28 का होगा।
जैसे आप बता रहे हैं जो ये सबका सारे वर्गों की एक मांग है इसके अंदर, तो क्या इसका संबंध जो किसान आंदोलन हुआ था उससे कुछ है क्या? क्योंकि डेट जिस तरह से 26 नवंबर चुना गया है, क्योंकि उस दिन 26 नवंबर को ही आंदोलन की शुरुआत हुई थी।
हम्म। हम्म।
दूसरा, क्या इसके अंदर क्या-क्या कार्यक्रम होने और क्या-क्या किस तरह से तय है, किस राज्यों में स्तर पे किस तरह से कार्यक्रम चलेंगे, उसके बारे में कुछ जानकारी हो तो बताएँ।
बिल्कुल सही। देखिए, अभी 26 नवंबर को जैसे आपने कहा 2020 ये किसान आंदोलन दिल्ली बॉर्डर पर शुरू हुआ। बहुत बड़े दमन का सामना करते हुए लाखों किसान पंजाब से, हरियाणा से, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये सब आकर इन्होंने पूरे दिल्ली को घेर दिया और चक्का जाम करवाया, पूरे राष्ट्रीय महामार्ग, नेशनल हाईवेज को बंद किया।
जी।
लेकिन उसी दिन और एक बहुत ऐतिहासिक घटना हुई, सभी मजदूर संगठनों ने इकट्ठा आकर उसी दिन 26 नवंबर 2020 को अखिल भारतीय हड़ताल का कॉल दिया था और उसके अंदर भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से 20 से 25 करोड़ ये हमारे मजदूर, हमारे कर्मचारी इसके अंदर शरीक हुए और एक तरह से ये मजदूर किसान एकता के साथ ये पूरे आंदोलन हमने शुरू किए। और एक महत्व है 26 नवंबर का कि 26 नवंबर हम कहते हैं कि वो हमारे देश का संविधान दिन है, जिस दिन आ, अपना संविधान समिति ने हमारे संविधान को मंजूर किया था, वो था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
जी। उन्नीस सौ उनचास।
और बाबा साहब अंबेडकर का तो भाषण हम जानते हैं 25 नवंबर को जो किया, बहुत ही ऐतिहासिक भाषण।
जी।
तो ये 26 नवंबर का ये तीन गुना यानी मजदूर, किसान और संविधान, इन सबको लेकर वो दिन है, इसलिए उस दिन हमने तय किया कि ये शुरू करना चाहिए।
संविधान।
28 नवंबर जो आखिरी दिन है उसका भी एक महत्व है कि समाज सुधारक बहुत बड़े हमारे देश के महात्मा ज्योतिराव फुले, तो इनका ये स्मृति दिन है 28 नवंबर, यानी जिस दिन उनका देहांत हुआ था तो वो दिन है।
जी।
तो इसलिए 26 से 28 ये तीन दिन पूरे तरह से, जैसे आपने पूछा, पूरे हमने ये किया है कि पूरे देश के हर राजधानी में, यानी राज्य के राजधानी में बड़े-बड़े महापड़ाव होंगे। मजदूर, कर्मचारी, किसान, खेत मजदूर, छात्र, नौजवान, महिला, सब एक इकट्ठा होकर लाखों की तादाद में तीन दिन और तीन रात के ये महापड़ाव पूरे देश भर में होंगे और इसकी तैयारी बहुत बड़े पैमाने पर इसके बारे में शुरू है आज भी। और हर राज्य के अंदर एक बहुत बड़ा कार्यक्रम ये जो मोदी सरकार के खिलाफ और ये पूरे हमारी मांगों के लिए और संविधान को बचाने के लिए बहुत बड़े कार्यक्रम होंगे।
हेमलता जी, जैसे बताया, पिछले कुछ सालों में हमने देखा है जो किसान संगठन और जो सेंट्रल ट्रेड यूनियन से एक तरह का गठबंधन जैसा दिखता है और कई सारे ज्वाइंट प्रोग्राम हुए। अभी पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव भी चल रहे हैं, हुए हैं। इसके अलावा ये चुनावी साल, अगले साल लोकसभा के चुनाव भी हैं। तो ये जो एकता बनी है, इसका कैसे आप इस कार्यक्रम में जो खासकर तीन दिन का हो रहा है, इसको इसको कैसे देख रही हैं और इसका क्या संदेश है बाकी देश के किसान मजदूरों के लिए?
एक है कि ये अगस्त 24 तारीख से पहले तीस जनवरी को ये जॉइंट ट्रेड यूनियन प्लेटफॉर्म का एक नेशनल कन्वेंशन हुआ था।
जी।
वहाँ जो मांग हमने रखा है और उसको लेकर लगातार आंदोलन 22 और 23 पूरा करने का निर्णय लिया, उसमें एक मेन है कि ये सरकार अपना नीति को बदलने वाले नहीं है और ये सरकार मजदूर, किसान, मेहनत कश लोगों का बात सुनता भी नहीं है, उनसे बात भी करना नहीं चाहते हैं।
जी। जी।
ट्रेड यूनियंस इतने बार उनको मांग पत्र दिया, अपॉइंटमेंट के लिए कोशिश किया, लेकिन इतना तक कि जो हर साल हमारा देश में इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस होता है, उसका मोदी सरकार आने के बाद 2015 के बाद एक बार भी नहीं किया है। तो हमने तय किया जॉइंट नेशनल कन्वेंशन ने कि मोदी सरकार को हटाना है। तो वो ट्रेड यूनियंस का एक बहुत बड़ा मांग है कि ये जो हम इन नीतियों के खिलाफ लड़ेंगे, जिन नीतियों के तहत ये मज़दूरों का अधिकार, न्यूनतम वेतन हम छब्बीस हज़ार मांग रहे हैं, उसके बारे में कुछ कदम नहीं उठाया। निजीकरण को रोकने का मांग है, उसके लिए कुछ भी नहीं कर रहे, बल्कि और भी तेज़ी करने का कोशिश कर रहे हैं। अभी निजीकरण जब नहीं हो पा रहा है, क्योंकि जो इन्वेस्टर्स बड़ा बड़ा कॉरपोरेट्स खरीदने के लिए तैयार नहीं है, वो उनको मुफ्त में देने के लिए नेशनल मोनेटाइजेशन प्लेटफॉर्म पे नाम पे हमारा railway stations, roadways, transmission network, BSNL network, oil gas pipeline, ये सब कुछ उनका हाथ में हवाले कर रहे हैं ताकि वो पैसा कमा के वो अपना ये करेंगे। तो इसके लिए हमने ये डिसाइड किया कि इस मोदी सरकार को हटाना है और ये अगस्त ट्वेंटी फोर्थ का जो कन्वेंशन हुआ था मजदूर और किसानों का, उनमें भी एक जनरल राय बनी है कि इसको हटाना ज़रूरी है। तो उसी का प्रचार नीचे स्तर तक हम कर रहे हैं। नीचे स्तर का जॉइंट भी प्रोग्राम्स हो रहे हैं, जैसे कॉमरेड ने बताया है कि किसान और मजदूरों का संयुक्त किसान मोर्चा और जॉइंट ट्रेड यूनियंस का मीटिंग्स हो रहे हैं और किसान ट्रेड यूनियन प्लेटफॉर्म्स का भी हो रहा है, CITU का अपना भी हो रहा है, अलग-अलग संगठन का अपना भी हो रहा है। तो ये मैसेज को नीचे तक लेके जाने का और इस सरकार को 2024 का चुनाव में हराने का, ताकि ये जो समाज में एक विभजनकारी जहर फैल रहा है तो उसको ख़त्म करने से ही हमारा जो संघर्ष है वो आगे बढ़ पाएगा। तो पहला काम है कि इस सरकार को हटाना और जो भी सरकार आएगा ये लड़ाई तो जारी रहेगा। ये संघर्ष जो है नीतियों के खिलाफ वो संघर्ष लागू जारी रहेगा ताकि एक वैकल्पिक नीति के लिए हम कोशिश करेंगे, लड़ेंगे।
जैसा कि कॉमरेड ने बताया तैयारियाँ चल रही हैं अलग अलग राज्यों में, तो सेंट्रल ट्रेड यूनियन की तरफ से उनकी अपनी क्या तैयारियाँ हैं तीन दिनों के महापड़ाव को लेकर, जो आपके तक आपके पास रिपोर्ट हो, और किस तरह के कार्यक्रम आयोजित होने की आपके पास खबर है इसको?
ये अलग-अलग राज्यों में जॉइंट मीटिंग्स हुआ है और जॉइंट प्लान हुआ है। ट्रेड यूनियन के तरफ से ज़्यादा ये प्लान किया है कि जैसे कि वर्कर्स और एम्प्लॉयज़ दोनों रहेंगे, उसमें संगठित मजदूर भी, संगठित क्षेत्र का मजदूर भी रहेंगे जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, कर्मचारी भी रहेंगे और असंगठित क्षेत्र का मजदूर भी है और जो स्कीम वर्कर्स है हमारा ASHA, anganwadi, mid day meal workers वगैरह। तो बहुत सारे राज्यों में ऐसा प्लान किया कि एक दिन जो 26 तारीख है वो संडे है, तो संडे ज़्यादा industrial workers, organised sector workers उसमें शामिल हो सकते हैं। तो बहुत सारे राज्यों में ऐसा तय किया है कि उस दिन वो सेक्शन ऑफ वर्कर्स उसमें शामिल होंगे और एक दिन असंगठित क्षेत्र का मजदूर उसमें पूरा दिन रात रहेंगे और एक दिन स्कीम वर्कर्स जो ASHA anganwadi mid day meal workers है। तो ऐसा बांट के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से है, लेकिन ये जो प्लानिंग वो नीचे स्तर तक हो रहा है और नीचे स्तर तक लाखों के संख्या में एक-एक राज्य में पर्चा बांटे जा रहे हैं, वर्कशॉप, वर्क प्लेस मीटिंग्स हो रहा है, गांव में, मोहल्ले में, इलाकों में मीटिंग्स हो रहे हैं और अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा है।
यही सवाल कॉमरेड आपसे, जो आप जो पूरे राज्यों में तैयारियाँ किस तरह से चल रही हैं एक तो, दूसरा क्या ये सिर्फ एक दिन का, तीन दिन का कार्यक्रम एक इवेंट की तरह है या इसका आम किसानों में, मजदूरों में क्या मैसेज आप लोग जाते हुए देख रहे हैं?
देखिए, ये पूरे देश के अंदर बहुत बड़ा अभियान चल रहा है आज भी और पिछले एक महीने से ये जारी है, क्योंकि ये पूरा हम हमने एक नतीजे पे आए। दिल्ली में तो बहुत ऐतिहासिक आंदोलन हुआ ही, लेकिन जो आपने कहा कि 2024 में लोकसभा के चुनाव है, तो लोकसभा के चुनाव अगर मोदी सरकार को हटाना होगा, वैकल्पिक सरकार को लाना होगा, तो ये पूरा माहौल ये पूरे देश भर में फैलाना चाहिए। और वो कैसे फैल सकता है? अलग-अलग राज्यों के अंदर बड़ी कृति जब होंगी, बड़े आंदोलन जब होंगे, तो ही लोगों को पता चलेगा कि भाई ये सब हो रहा है। तो इसलिए अभी ये संयुक्त किसान मोर्चा, सेंट्रल ट्रेड यूनियंस, ये सब मिलकर बड़ी बड़ी सभाएँ ले रही है अलग अलग गाँव के अंदर, शहरों के अंदर, फैक्ट्री के अंदर। ये एक अभियान जो चलाएँगे पूरे देश के अंदर तो उसका एक ज़रूर परिणाम होगा। और ये जो कृति होगी 26, 27, 28 उसका भी एक पब्लिसिटी और ये बाकी बड़े पैमाने पर असर ये बहुत पूरे वहाँ की जनता के ऊपर ज़रूर होगा। अब दूसरा जो बात है कि ये आ, हम उसको सिर्फ इवेंट करके नहीं देखते, एक बड़ा आंदोलन तो ये ज़रूर होगा ही और इससे लोगों को पता चलेगा, लोग उतर रहे क्योंकि लोग देख रहे हैं कि अभी देखो महंगाई इतनी बढ़ गई, बेरोज़गारी इतनी बढ़ गई है ना, बाकी हर चीज़ के अंदर अभी स्मार्ट मीटर्स लगाना शुरू किया कुछ कुछ जगह में, बिजली की आज ये उनका बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल अभी भी उनका चालू ही है। तो हर चीज़ के अंदर हम देखते हैं आम जनता ख़त्म हो रही है और मुट्ठी भर लोग ये बहुत अमीर बन गए, कॉरपोरेट, देशी विदेशी, ये आज जनता देख रही है। और इसलिए ये एक आंदोलन जो है इसका लगातार इसका ज़रूर असर होगा। और आपने जो जिक्र किया अभी जो पांच विधानसभा के चुनाव चल रहे हैं तो उसके अंदर भी हम ये देख रहे हैं जिस प्रकार से लाखों लोग इकट्ठा हो रहे विपक्ष के सभाओं के लिए और बीजेपी के इसके अंदर उतना ज़्यादा आज रिस्पांस नहीं मिल रहा है, आप देखिए सब जगह में ये हमको दिखता है। तो इससे ज़रूर एक माहौल बनेगा, एक वातावरण बनेगा कि जिसके अंदर ये मोदी सरकार, बीजेपी, आरएसएस की इसको हटाने के लिए ये सब जो 26, 27, 28 की जो कार्रवाई है और उसके बाद में भी जो कि कुछ कॉल आएगा तो उसका ज़रूर उसके अंदर बहुत बड़ा मददकारक रहेगा।
आखिरी में हेमलता जी आपसे जो मजदूरों के जो सवाल है पिछले कुछ, एक तो लेबर कोड के बहुत लंबे समय से आप लोग लड़ते रहे सरकार को लेकर, सरकार के खिलाफ, दूसरा ओल्ड पेंशन स्कीम सरकारी कर्मचारियों का बड़ा सवाल है। विधानसभा के चुनावों में तो इसका असर दिखता है, विपक्षी पार्टियां ला रही हैं, लेकिन केंद्र की सरकार मजदूरों के सवाल पर उस तरह से इतने आंदोलन, हड़ता, कई हड़ताल हुई, नेशनल हड़ताल हुई, असर नहीं दिखता। तो आपको लगता है ये तीन दिन का महापड़ाव है, इसके बाद सरकार से आप लोग क्या उम्मीद कर रहे हैं या क्या रिस्पॉन्स आपको लगता है जो होगा या होने की उम्मीद है?
जैसे मैंने बताया, हमारा इस सरकार से ज़्यादा उम्मीद नहीं है। हमारा पिछले कई नौ साल से हम जो देख रहे हैं वो बात करने के लिए भी तैयार नहीं है। लेबर कोड्स का जो बात है, हम लेबर कोड्स का विरोध कर रहे हैं, सरकार चर्चा भी नहीं किया और अभी तक लागू नहीं हुआ, पार्लियामेंट में पास हो गया लेकिन लागू नहीं हुआ। लेकिन अभी कुछ दिन पहले लेबर मिनिस्टर बयान दिया है कि लगभग बहुत सारे राज्यों में वो रूल्स नोटिफाई हो गया तो हम करेंगे। तो ये जो उनका कॉरपोरेट डोनर्स है, सपोर्टर्स है, तो उनको सेटिस्फाई करने के लिए ये बात बोल रहे हैं, लेकिन मजदूरों का जो लेबर कोड्स के तहत फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट को ये किया है और जो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी ये है उसको पूरा कोड में माइग्रेंट वर्कर्स का ये नहीं है, वो ये कर दिया है। अभी आप देखो सेफ्टी का बात नहीं है, अभी यहाँ उत्तराखंड में उत्तरकाशी में जो एक्सीडेंट हुआ कंस्ट्रक्शन वर्कर्स का, वो सेफ्टी ये नहीं है। उससे पहले रेलवे एक्सीडेंट्स हो रहे, काफ़ी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स का, इंडस्ट्रियल वर्कर्स का है, इसमें माइग्रेंट वर्कर्स है जो लाखों में करोड़ों में है। तो एक तो साफ है कि सरकार का आम लोगों का, वर्कर्स का, पेजेंट्स का कुछ ख्याल नहीं है, वो सिर्फ अपना कॉरपोरेट मास्टर्स को सेटिस्फाई करना चाहते हैं। तो इसलिए हमारा ज़्यादा उम्मीद इस सरकार से नहीं है। लेकिन एक स्टेजेस में, जैसे 2024 का पार्लियामेंट इलेक्शंस में इस सरकार को हराने का हम निर्णय लिया है, उसमें एक वातावरण बनाने के लिए ये जो अभियान है हम नीचे स्तर तक लेके जा रहे हैं, ताकि मज़दूरों को वो अपना अपना मुद्दा को वो फील कर रहे हैं। बेरोज़गारी है, जो युवा लोगों का रोज़गार नहीं है वो समझ रहे हैं, और हेल्थ का बेनिफिट्स नहीं है या महंगाई बढ़ रहा है, लेकिन ये क्यों हो रहा है, ये जो अपना प्रॉब्लम्स है और सरकार का नीति के बीच में क्या संबंध है, ये हम उनको समझाने का कोशिश कर रहे हैं। और इसके पीछे बीजेपी का राजनीति क्या है, एक तो इनको एड्रेस करने का कोई आ, क्या बोलते हैं वो ये सिंसियरिटी नहीं है। दूसरा, लोगों का जो असंतोष है, उनका संघर्ष को विरोध कमज़ोर करने के लिए जो लोगों को बांटने का साजिश चल रही है। तो ये सारा लोगों को समझा के हम उनको तैयार करने का वातावरण बनाने का ये हमारा मेन मकसद है।
कॉमरेड अशोक, आपसे आखिरी में सवाल, जो आप इस रैली को, ये तीन दिन का महापड़ाव है, इससे आप लोगों को संयुक्त किसान मोर्चा को, किसानों को क्या उम्मीद है, तो क्या आगे का और इसके आगे का रास्ता क्या होगा? क्योंकि ये तो आपने जो चार्टर दिया था जो कन्वेंशन में, जॉइंट कन्वेंशन में, उसके बाद तो बहुत सारे डिमांड थे, अलग कार्यक्रम थे, तो इसके आगे का आंदोलन का रास्ता क्या होगा?
देखिए, ये जैसे हेमलता जी ने भी कहा, संयुक्त किसान मोर्चा को भी मोदी सरकार से कोई ज़्यादा उम्मीद है नहीं।
जी।
हाँ, क्योंकि उनकी पूरी जो पॉलिसी आप देखेंगे तो ये किसान विरोधी रही है और इतनी जुमलेबाजी ये करते हैं। इन्होंने कहा कि हम किसानों का आय हम दुगुना करेंगे, है ना, छः साल के अंदर।
जी।
दुगुना नहीं, आधा हो गया एक्चुअली अगर देखा जाए तो, यानी इतना बुरा हाल हो गया। इसलिए तो ये सिर्फ जुमलेबाजी करेंगे, इधर उधर का बात करेंगे, लेकिन कुछ करने वाले नहीं है, क्योंकि उनके मन में ही नहीं है करना। हाँ, ये इनका पूरा कमिटमेंट है बड़े कॉरपोरेट्स के लिए, अंबानी अदानी को खुश रखना, उनके मुनाफे बढ़ाना, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन को भी ये करना, और इसलिए अमेरिका की चमचेगिरी चल रही है। अभी हम देख रहे हैं पैलेस्टाइन के ऊपर क्या भूमिका हमारे प्रधानमंत्री ने ली शुरुआत में, है ना, इसराइल को समर्थन देना, ये सब हम देख रहे हैं। तो हमारा कहना है कि इसके लिए बहुत बड़े संघर्ष की ज़रूरत होगी और इसका एक कदम करके हम 26, 27, 28 नवंबर को देख रहे हैं। मोदी सरकार हटाने के बाद भी अगर वैकल्पिक सरकार आई तो उसके ऊपर भी दबाव रखना पड़ेगा। मैंने आगे के लिए आपने पूछा कि हमारी रणनीति क्या होगी, आगे के लिए भी वो दबाव रखना पड़ेगा और उनके ऊपर ये बात रखनी पड़ेगी कि भाई ये मोदी सरकार के रास्ते से आप जाओगे तो आप बचेंगे नहीं, है ना।
जी।
तो इसके लिए संगठित करना किसानों को, मजदूरों को, ये बहुत ही ज़रूरी बात है। और ये अभी जो हो रहा है ये बहुत अच्छी बात है। पिछले कुछ सालों में आ, ये एक नई बात है भारत के इतिहास के अंदर कि मजदूर और किसान जो मुख्य जो उत्पादक वर्ग है हमारे देश के, यानी एक तरह शहरों के अंदर, एक तरफ ग्रामीण इलाके में, ये आज एक साथ में आ रहे, जिसको हम मजदूर किसान एकता बोलते हैं। और इसके कई उदाहरण लगातार बढ़ते हुए उदाहरण 2018 से शुरू हुआ, उसके पहले भी कई बार ऐसे दिखा, लेकिन अभी ये बहुत अच्छी बात है कि सभी एक वाइड स्पेक्ट्रम, यानी पहले CITU, किसान सभा, एग्रीकल्चर वर्कर्स यूनियन एक आ रही थी, इसके पहले कई बार हुए, लेकिन इस बार सभी सेंट्रल ट्रेड यूनियंस और पूरा संयुक्त किसान मोर्चा एक साथ आकर ये जो कृति कर रहा है, ये एक सही में भारत के आज़ादी के इतिहास के बाद में ये पहली घटना है। ये हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है समझना और इसको और ज़्यादा मजबूत करना, यही एक तरीका है ये पूरा परिस्थिति बदलने के लिए, क्योंकि 90% लोग पूरे देश के आबादी के कौन है?
हम्म, किसान।
मजदूर है, किसान है, खेत मजदूर है, है ना, मध्यम वर्ग यानी उसी के अंदर आता है, कर्मचारी के अंदर। ये सब अगर देखेंगे तो ये बहुत बड़ा फलक्रम हो सकता है पूरे देश के अंदर राजनीतिक परिवर्तन करने के लिए और हमारे संविधान को, जनवाद को और धर्मनिरपेक्षता को बचाने के लिए।
तो इसमें कितने कर्मचारी और किसान शामिल हो सकते हैं देश भर में, अगर कुछ अंदाजा आप लोगों के पास हो?
अंदाज यानी हम करोड़ों के तादाद में होंगे। हाँ, सही में एकदम करोड़ों की तादाद में लोग पूरे देश में ये होंगे, इसमें कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि उस प्रकार के पूरी तरीके से वहाँ तैयारी शुरू है।
ठीक, आप लोगों का अपने शेड्यूल में से न्यूज़ क्लिक को समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी जो आंदोलन की खबरें होंगी न्यूज़ क्लिक आपके बीच में लेके आता रहेगा।